दोस्तों, ये टॉपर के बारे में ना कुछ खास गुने बताने जा रहा हूँ, ध्यान से सुनिएगा। ये विश्व के किसी भी टॉपर, किसी भी लाइफ या कॉलेज या स्कूल, प्रोफेशनल लाइफ, किसी भी टॉपर में ये गुण अवश्य ही पाएंगे। आप मैच करके देख सकते हैं, या फिर आप भी टॉपर की श्रेणी में आना चाहते हैं तो प्लीज़ सुनिए ये गुण। पहला गुण, जो टॉपर होते हैं ना, उनमें एक गुण पाई जाती है कि वे समय के पक्के होते हैं, समय अनुपालन करते हैं, एकदम टाइम के फिक्स, यहाँ पे इस टाइम पे पहुँचेंगे, इस टाइम पे ये काम करेंगे, वे इसके पक्के होते हैं, ठीक ना। दूसरी गुण टॉपर में क्या होती है, वे ऐसे भरोसे नहीं होते कि वह मेरा काम करेगा या वह मेरी काम करेगी, नहीं, वे अपना दीपक स्वयं बनते हैं। अपो दीपक भवा कहते हैं ना कि अपना दीपक स्वयं बनिए, वे अपने काम को स्वयं करने की क्षमता रखते हैं, ठीक ना। ये टॉपर की दूसरी निशानी है। टॉपर की तीसरी निशानी जो कि सबसे बड़ी है, वे अभ्यास की शक्ति रखते हैं अपने पास कि मैं अभ्यास करता हूँ, ठीक ना। वे एक ही चीज़ पे बार बार प्रैक्टिस करते हैं, बार बार प्रैक्टिस करते हैं, चाहे वो लिखने की प्रैक्टिस हो, चाहे वो किसी भी फील्ड में आगे बढ़ने की प्रैक्टिस हो, बार बार करते हैं। ये टॉपर की एक बहुत बड़ी निशानी है कि वे प्रैक्टिस रखते हैं, प्रैक्टिस के अभ्यास की शक्ति रखते हैं अपने पास। चौथा गुण, टॉपर जो अपना लक्ष्य ना वो फिक्स रखते हैं कि मुझे किस ओर जाना है, कैसे जाना है, किस रास्ते पर जाना है, कब तक पहुंचना है, इसमें क्या बाधाएं आएंगी। वे अपना एक फिक्स लक्ष्य रखते हैं, ठीक ना, कि मुझे कहाँ पे पहुंचना है, किस एम को प्राप्त करना है। जबकि एक सामान्य विद्यार्थी या फिर एक सामान्य आदमी ऐसे कोई लक्ष्य नहीं रखता है, ठीक ना, कि मुझे कहाँ हासिल करना है, क्या हासिल करना है। ये टॉपर की गुण है। अगली गुण, टॉपर जो है ना ओवर कॉन्फिडेंस नहीं हुआ करते। टॉपर कभी भी ओवर कॉन्फिडेंस नहीं हुआ करते, अरे ये तो इतनी छोटी चीज़, वे ऐसा, ऐसा नहीं बोलते। वे किसी भी चीज़ को चाहे कितना भी छोटा क्यों ना हो, उसे जाते हैं, देखते हैं, भांपते हैं, मैं इसे सकूंगा नहीं, कहाँ तक सकूंगा, ठीक ना, इसमें क्या बाधा आएंगी, वे इन सभी चीज़ों को भांपते तब जाके बोलते हैं कि इसे मैं कर सकता हूँ या नहीं। वे ओवर कॉन्फिडेंस नहीं हुआ करते, ठीक ना। टॉपर की नेक्स्ट गुण, वे कंटिन्यूटी रखते हैं, लगातार किसी काम को करते हैं, ठीक ना। ये नहीं कि आज सत्रह घंटे काम किए, कल दो घंटे काम किए, वे नहीं, वे लगातार काम करते हैं, चाहे आठ घंटे काम करें चाहे छः घंटे काम करें, वे कंटिन्यूटी रखते हैं एक काम में, ठीक ना। जबकि एक सामान्य विद्यार्थी, एक सामान्य प्रोफेशनल आदमी ऐसा कोई कंटिन्यूटी नहीं रखता है। अगली चीज़, जो टॉपर होते हैं ना, वे एक समय में एक काम करते हैं, एक समय में एक काम। स्वामी विवेकानंद ने भी कहा था कि एक समय में एक काम कीजिए और उस काम में पूरा अपना जी जान झोंक दीजिए, ठीक ना। अगली चीज़, वह कभी भी ये नहीं सोचते कि लोग मेरे बारे में क्या सोच रहे हैं, लोग मेरे बारे में क्या सोच रहे हैं ये कभी नहीं सोचते। वे ये सोचते हैं कि मैं अपने बारे में क्या सोच रहा हूँ, मैं अपने बारे में क्या थिंकिंग रख रहा हूँ, ठीक ना। तो ये टॉपर की एक बहुत बड़ी निशानी है। अगली चीज़, जो टॉपर कहीं भी भीड़ में होते हैं ना, वे सबसे हट के नजर आते हैं। क्यों? क्योंकि इन सभी गुणों का उनमें एक मिश्रण होता है जो कि उनसे एक टॉपर बनाता है, एक मास्टरमाइंड आदमी बनाता है और सभी व्यक्तियों से अलग करता है, चाहे वे कितने भी भीड़ में क्यों न शामिल हों, ठीक ना। और अंतिम चीज़ बता रहा हूँ ये गुण कि जो अक्सर जो टॉपर व्यक्ति होते हैं ना, या तो बहुत ज़्यादा बोलते हैं या फिर बहुत कम बोलते हैं। बहुत ज़्यादा बोलेंगे, बहुत ज़्यादा, या फिर बहुत कम, एकदम शांत रहेंगे, ठीक ना। तो ये टॉपर की कुछ निशानियाँ होती हैं, आप चेक कर सकते हैं कि इनमें से कौन सा व्यक्ति टॉपर है और कौन सा व्यक्ति असाधारण है या साधारण है, ठीक ना। तो आप भी ये गुणों को फॉलो करके टॉपर बन सकते हैं और दूसरों को भी चेक कर सकते हैं कि ये किस कैटेगरी में आते हैं। धन्यवाद। वीडियो पसंद आए तो शेयर कीजिएगा। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ।